दोस्तों जैसे ही स्रेय सेयर आउट हुए, कप्तान रोईज सर्मा और विराट कोली का एंगरी रियक्षन देखने लाइक था जी है दोस्तों आपको बता दे पाकिस्तान के खिलाब भारत की हालत बेहत खराब लग रही थी एसिया कप में भारत अपना पहला ही मुकाबला पाकिस्तान के खिलाब खेल रहा था हैरी स्राउप की सौर्ट गेंद पर स्रेय सेयर बड़ा सौर्ट लगाना चाहते थे उन्होंने पुल सौर्ट लगाया लेकिन वो कैच आउट हो गए दोस्तों जब स्रेय सेयर आउट वे तब टीम इंडिया का स्कोर 48 रन था और टीम इंडिया की हालत बेहत खराब थी इदर स्रेय सेयर आउट होकर पविलियन जा रहे थे उधर कप्तान रोहिट सर्मा और विराट कुली ड्रेसिंग रूम में काफी ज़्यादा गुस्से में नजरा रहे थे रोहित सर्मा और विराट कुली का ये मानना था कि सरेय सेयर को धिमी बल्ले बाजी करनी चाहिए थी और उन्हें भी केट पर टिक कर खेलना चाहिए था लेकिन सरेय सेयर ने ऐसा नहीं किया जिस पर विराट कुली और रोहित सर्मा काफी गुस्से में नजर आए तो दोस्तों आपको क्या लगता है इस बार का एसिया कब भारत जीत भी पाएगा या नहीं आप अपनी राहा में कमेंट करके जरूर बताईएगा और सब्सक्राइब कर लिजे हमारे यूटूब चैनल को धन्यवाद